Porbandar city की यूनिकनेस है कि ये विशेष प्रकार के व्हाइट स्टोन की नक्काशी से बना है और यही कारण है कि इसे व्हाइट सिटी के रूप में भी जाना जाता है। चलो गाइस, मुझे कमेंट में बताओ यहाँ पे कितने लोगों ने Porbandar सिटी को एक्सप्लोर किया है। हेलो गाइस, केम छो? वर्ल्ड फेमस द्वारका और सोमनाथ के बीच बसा Porbandar Gujarat का एक सुंदर शहर है जो Mahatma Gandhi और सुदामा के जन्म स्थान के रूप में भी जाना जाता है। ये Porbandar जिले का प्रशासनिक केंद्र है। ये Porbandar रियासत की पूर्व राजधानी थी। श्रावण सुद पूनम और नारियली पूर्णिमा को Porbandar का स्थापना दिवस माना जाता है। पौराणिक संदर्भ के अनुसार Porbandar शहर का नाम देवी पोरन के नाम पर रखा था। राजपूत जेठवा वंश ने इस भूमि पर शासन किया है जो कला प्रेमी थे एंड उन्हीं के शाही संरक्षण में चौड़ी सड़कें, footpath, fountain, gardens, public places, temples का निर्माण कर इस शहर को ज्यादा खूबसूरत बनाया है। लोकप्रिय किंवदंतियों के अनुसार दसवीं शताब्दी में Porbandar को पोरवेलकुल के नाम से भी जाना जाता था। बाद में इसका नाम बदलकर भगवान कृष्ण के साथी सुदामा के नाम पर सुदामापुरी कर दिया था। मुगल काल के दौरान Porbandar एक समुद्री बंदरगाह मतलब पोर्ट था। इस पोर्ट की समृद्धि ने पुर्तगालियों को यहाँ पर नियंत्रण पाने के लिए आकर्षित किया और उन्होंने पंद्रह सौ इकतीस में Porbandar पोर्ट पर आक्रमण किया और वर्चस्व हासिल करने की लड़ाई लंबी अवधि तक जारी रही। बाद में वर्ष अठारह सौ सात में अंग्रेजों के हस्तक्षेप और वॉकर संधि पर हस्ताक्षर के साथ युद्ध की समाप्ति हुई। इसके बाद इस शहर का विकास हुआ और बाद में अफ्रीका और खाड़ी के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित हुए। कपास, मूंगफली, बाजरा, चना, गेहूं और ज्वार ये Porbandar जिले का प्रमुख उत्पादन है। Porbandar के लोग रक्षाबंधन के दिन इस शहर की जयंती मनाते हैं। सो गाइस, आज के video में बस इतना ही। आगे तो आप सबको पता ही है क्या करना है। अगर video अच्छी लगी है तो प्लीज video को लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिएगा एंड साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.